हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल हिंगलेश क्यान पे आज हम बात करेंगे डिपार्टमेंट आफ एजुकेशन जो की बीएट कोर्स के लिए काफी परसिद्ध है आप अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुट जाएए क्योंकि यहाँ पे आपको डियू बीएट और जाम या बीएट से रिलेटेड वीडियो देखने को मिलती रहती है इससे पहले वाली वीडियो में हमने डियू बीएट कुशन पेपर और डियू बीएट 2020 की कट अफ के बारे में डिसकसन किया हुआ है उन वीडियो की प्लेलिस्ट आपको चैनल पे मिल जाएगी आप वहाँ से जाकर उन वीडियो को देख सकते हैं तो चलिए आज की वीडियो सुरू करते हैं डिपार्टमेंट अफ एजुकेशन जिसे पहले CIE Central Institute of Education के नाम से जानते थे यह सिक्षा के छेतर में भारत का पहला Learning and Research Institute है जिसकी स्थापना भारत की अजादी के उपरान 1947 में पंडित जवालाल नहरू और सिक्षा मंतरी डॉक्टर अबुल कलाम आजाद के परियासों से की गई DOE Department of Education की Teaching Faculty काफी अच्छी और प्रभाव साली है जो आपको आपके भाविस्से के लिए काफी अच्छे से ट्रेंड करती है DOE का कैंपस महरिशी वालमिकी कॉलेज की कैंपस से काफी बड़ा और सांदार है यह आपको देखने में काफी प्रभाव सारी लगेगा यह एक कोईट इंस्ट्यूट है जहाँ पे सभी विद्यार्थी लड़की और लड़के एक साथ मिलकर पढ़ाई करते हैं और अपना भविस्से एक टीचर के रूप में सवारने की कोर्सिस करते हैं Department of Education में सभी कोर्सिस के लिए सीट्स अवैलिवल होती हैं और यहाँ पे लड़की और लड़कों के लिए अलग से हॉस्टल फैसलिटी भी उपलब्द है जिसके लिए आपको कोर्स में एडमिशन लेने के बाद में आपको अपलाई करना पड़ता है DOE की लाइबरेरी फैसलिटी भी काफी अच्छी है यहाँ पे आपको एक अच्छी सांदार बड़ी सी लाइबरेरी देखने को मिलती है जहाँ पे आपकी स्टडी और जाता इंप्रूज हो जाती है Department of Education की अगर फी की बात करें तो इसकी फी काफी कम है आपका 8,000 के अराउंड पूरा yearly इसकी इंकम जाती है इसके बात अगर इसकी location की बात करें तो Department of Education North Campus में located है जिसका nearest metro station दिल्ली विश्विताले है यहाँ पे आपको yellow line देखने को मिलेगी Department of Education का building design कुछ हद तक आपको Hindu college और SRC college की तरह देखने को मिलेगा इसका color shading आपका पूरा red है अगर आप इसके gallery को देखें तो यह आपको कुछ हद तक government school की तरह देखने को मिलता है इसी के साथ Department of Education टाइम टाइम पर नई नई activities आयोजित करता रहता है जो की बच्चों के मानसिक और उनके नैतिक मूल्योक में व्रिद्धी करता है Department of Education में आयोजित होने वाला festival भी काफी अच्छा होता है देखने में काफी सांदार और attractive दिखता है Department of Education दिल्ली विश्विद्धाले का सबसे अच्छा education department माना जाता है तो ये थी आज की वीडियो I hope आपको अच्छी लगी होगी information जो भी share की गई तो इसी प्रकार की वीडियो पाने के लिए आप चैनल को subscribe करके रख सकते हैं और हमारे साथ जुड़ सकते हैं Thank you so much for watching this video Have a nice day